तो आंदोलन की सेंचुरी हो चुकी है। खबरों में विस्तार से बढ़ते हैं। दिल्ली के बॉर्डर पर जारी किसान आंदोलन के आज 100 दिन पूरे हो गए। 100 दिन पूरे होने पर किसान आज कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस की पांच घंटे की नाकाबंदी के साथ किसान इसे काला दिवस के रूप में मना रहे हैं। किसान काली पट्टी बांधकर विरोध दर्ज करा रहे हैं। वहीं किसानों के इस प्रदर्शन को देखते हुए दिल्ली बॉर्डर पर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। तो एक्सप्रेसवे को पांच घंटे के लिए नाकाबंदी की गई है। ये पांच तस्वीरें आपको अपने टीवी स्क्रीन पर नजर आ रही हैं। इसमें एक में आप देख रहे हैं आंदोलन का 100वां दिन, वहीं बॉर्डर को सील करने की तस्वीर भी हम आपको दिखा रहे हैं। साथ ही KMP केजीपी बॉर्डर पे जो जाम लगा है वो तस्वीरें भी आपको अपने टीवी स्क्रीन पे नजर आ रही हैं। चौथी तस्वीर में आप देख रहे हैं बॉर्डर पर लगातार किसानों का जो जमावड़ा है, हाथ में किसानों का झंडा लेकर के लगातार किसान बॉर्डर पर चल रहे हैं। और वहीं पांचवी तस्वीर में आप किसानों को रोष प्रदर्शन करते हुए देख रहे हैं। तो ये पांच तस्वीरें हम आपको जनता टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। KMP एक्सप्रेस-वे पर चक्का जाम किया हुआ है, पांच घंटे के लिए नाकाबंदी रहेगी। साथ ही आज आपको बता दें किसानों के आंदोलन को 100 दिन पूरे हो चुके हैं और संयुक्त किसान मोर्चा ने जिस तरीके से ऐलान किया था कि 100 दिन पूरे होने के बाद KMP केजीपी बॉर्डर पर चक्का जाम किया जाएगा और अपनी रणनीति के अनुसार आज उन्होंने पांच घंटे के लिए ये नाकाबंदी KMP केजीपी बॉर्डर पर कर दी है। ये पांच तस्वीरें आपको अपने टीवी स्क्रीन पे नजर आ रही हैं, अलग अलग जगह की हैं। आप ये पांच तस्वीरों में किसानों की प्रतिक्रिया देख सकते हैं। आज 100 दिन पूरे होने पर बॉर्डर को सील करने की तैयारी में है। दूसरी तस्वीर में, पहली तस्वीर में आपको 100 दिन पूरा 100वां दिन है और उस पर जो नज़ारा आपको नजर आ रहा है आज बॉर्डर पर वो दिखाई दे रहा है। वहीं तीसरी तस्वीर में KMP केजीपी बॉर्डर पर जो जाम लगा है वो हम आपको दिखा रहे हैं। साथ ही बॉर्डर पर किसान किस तरीके से जुटे हुए हैं और किसानों का जो रोष प्रदर्शन है वो पांचवी तस्वीर में आपको नजर आ रहा है। तो वहीं कृषि कानूनों को लेकर केंद्र सरकार के खिलाफ किसानों का आंदोलन लगातार जारी है। दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे किसान आंदोलन के 100 दिन पूरे हो गए हैं। इसी बीच कृषि कानूनों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे किसानों ने KMP एक्सप्रेस-वे को जाम कर दिया है। किसानों ने दोपहर 12 बजे से शाम 4 बजे तक कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस-वे को जाम करने की घोषणा की थी। तो ये तीन तस्वीरें आपको अपने टीवी स्क्रीन पर नजर आ रही हैं। पहली तस्वीर सीधे कुंडली से है, दूसरी तस्वीर मानेसर से आ रही है जहां ट्रैक्टर है, साथ में किसान है और जाम किया हुआ है उन्होंने। वहीं तीसरी तस्वीर आपको पलवल से सीधे नजर आ रही है जिसमें आपको किसान जवानों की संख्या में दिखाई दे रहे हैं, युवा किसान शामिल हैं और लगातार किसानों की सरकार से एक ही मांग है कि तीनों कृषि कानूनों को रद्द करें और एमएसपी पर कानून बनाएं। किसी भी तरीके से लगातार किसानों की तरफ से यही कोशिश की जा रही है कि सरकार पर दबाव बनाया जाए। और आज जब 100 दिन से पूरे हो चुके हैं किसानों को, और जिस तरीके से संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा था, रणनीति बनाई थी अपनी कि 100 दिन पूरे होने के बाद KMP केजीपी एक्सप्रेस-वे को जाम किया जाएगा, उसके तहत आज ये एक्सप्रेस-वे जाम कर दिया गया है। तो ये तस्वीरें आपको अपने टीवी स्क्रीन पे नजर आ रही हैं, जाने नहीं दिया जा रहा है किसी को भी। आपको बता दें, साथ ही संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा था जो एम्बुलेंस है उसको जाने दिया जाएगा, उसके अलावा बाकी किसी को भी नहीं। इस, इस ऐलान के देखते हुए प्रशासन ने भी पूरी तरीके से सख्ती बरत ली है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं जवान खड़े हुए हैं पूरी मुस्तैदी के साथ में कि किसी भी तरीके की कोई भी अप्रिय घटना ना घट जाए। तो आप देख रहे हैं लगातार किसान की तस्वीरें जो आपको दिख रही हैं, किसान बैठे हुए हैं, रणनीति बनाते हैं, बात कर रहे हैं, लेकिन पूरी तैयारी कर चुके हैं किसान कि जब तक ये तीनों कृषि कानून रद्द नहीं होते हैं किसान वापस नहीं जाएगा।